दोस्तो आज की इस वडियो में हम बात करने वाले है टाटा के टी आगो एक से प्लस की तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है रुशिकेश आप देख रहे धिंक्स टुए एक्स्प्लोर तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इस गाड़ी के कीमत की तो कीमत है इस गाड़ी की 5.99 लाक रूपी जो कि एक शोरूम प्राइस टेली की और इसमें जो इंजन लगा है वो है 1199 सीसी का 3 सिलेंडर BS6 कंप्लाइंट पेट्रोल इंजन जो मैक्सिमम पावर प्रेडूस कर बात करते हैं इस गाड़ी के exterior की तो आप यहाँ पे देख सकते हो सामने की तरफ जो grill है वो काफी attractive लगती है इस गाड़ी की और इसमें जो headlamps दिये गए है वो है projector headlamps तो इसमें आपको LED headlamps नहीं मिलते है और आगे की तरफ जो है chrome का इस्तेमाल बहुत अच्छे से किया ह हुआ है यहाँ पे और नीचे की तरफ आपको मिलते है fog lamp जहाँ पे फिर से आपको एक बार chrome का इस्तेमाल दिखाई देगा fog lamp के side में और उपर की तरफ जो grill है वो आपको मिलती है piano black finish में तो वो काफी एक attractive और bowl look देती है इस car को उसके बाद यहाँ पे आपको power adjustable exterior rear view mirror भी मि applicators के जो option है वो भी आपको उसी mirror में मिलते है तो यह जो mirror है आपको black color में मिलता है और यहाँ पे आपको देखने को मिलते है alloy wheels जो की है 15 inches के और alloy wheels का जो design है वो आप यहाँ पे देख सकते हो काफी शांदार जो design है इसका और बात करते हैं इसके brakes की तो आगे की तरफ आपको मिलते है disc brakes और पीछे की तरफ आपको मिलते है drum brakes तो एक बार मैं आपको इसका rear view भी दिखा देता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो पीछे की तरफ जो tail light है वो भी यहाँ पे काफी attractive दिखती है और उपर की तरफ आपको इसमें spoiler भी मिलता है brake light के साथ में और आपको म boot space open करने के लिए key insert करने का option और ठीक उसके नीचे आपको दिखाए देगा आपका reverse parking camera दो parking sensors के साथ में तो चलिए मैं आपको एक बार इसका boot space दिखा देता हूँ तो इसका जो boot space है वो मिलता है आपको 242 liters का with a parcel tray तो आप उपर की तरफ parcel tray देख सकते हो और यहाँ पे जो है boot space कुछ इस तरीके से है और नीचे की तरफ जो है आपको यहाँ पे मिलता है 15 inches का spare wheel जो की आता है इसी black color के rim के साथ में तो यह जो spare wheel है वो आपको alloys में नहीं मिलता है उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे left side की तो यहाँ पे सिर्फ आपको fuel lead मिलता है और इसकी जो fuel tank capacity है 35 liters की तो मैंने आपको पूरे गाड़ी का walk around जो है वो मैंने दिखा दिया है उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे इस गाड़ी के interior की तो चलिए इस गाड़ी के अंदर चलते हैं तो door open करने के बाद सबसे पहले हमें यहाँ पे दिखाई देती है इस event जो की आती है car के body color में जो काफी cool लगती है यहाँ पे तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे dashboard दिखा देता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो dashboard जो है वो यहाँ पे काफी cool दिया गया है तो यहाँ पे आपको मिलता है digital speedometer उसके बाद आपको मिलता है टाको मिलता है electronic multi trip meter और उसके बाद partnership indicator भी मिलता है और उसके बाद आपका trip meter जो है वो भी आप यहाँ से set कर सकते हो उसके साथ आपको fuel warning जो है वो भी आपको यहाँ पे मिल जाती है और आपको seatbelt warning आपके जो turning indicators की जो option होते है वो भी आपको यही पे देखने को मिल जाते है और इसका जो digital odometer है वो जब गाड़ चल रही होती है तो काफी cool दिखाए देता है फिलाल जो है गाड़ी रुकी हुई है तो मैं आपको odometer के सारे lights जो है वो दिखा नहीं पाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसके जो steering wheels के controls है वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो दूसरी side में जो है यहाँ पे कुछ और नीचे यहाँ पे जो दो button दिए गए है volume mute करने के लिए और आपके voice control करिए और उसके बाद steering के right side में यहाँ पे आपको front जो lights है उसके controls आपको देखने को मिलेंगे उसके बाद जो beam adjuster है वो भी आपको इसमें यहीं पे मिलता है और उसके बाद यहाँ पे जो है आपको wipers के control है वो मिलते है उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो AC wind का जो design है वो कुछ इस तरीके से दिया गया है जो काफी cool लगता है जिसके बीच ओ बीच आपको hazard lights का जो option है वो आपको मिलता है उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है 7 inches का infotainment system जहाँ पे आपको options मिलते ह Android Auto का, Apple CarPlay का, Radio, USB, Phone Setup, Contacts और उसके बाद आपको मिलता है audio setup, Bluetooth, phone, park assist और iPod भी आप इसको connect कर सकते है तो चलिए हम वो आपको चलते है home में और उसके बाद जो है इसकी finishing जो है piano finish के साथ में आता है तो यहाँ पे आपको option मिलते है आपके fog light के और अगर आपको door lock unlock करना है तो उसके भी option यहाँ पे मिलते है chrome का जो है इसमें भी इस्तिमाल बहुत सारा किया गया है उसके बाद यहाँ पे आपको मिलते है AC के controls उसके बाद यहाँ पे जो नीचे button दिये गया है वो है सामने वाले AC के controls के उसके बाद पीछे जो defogger है उसका controls उसके बाद air circulation आपको किस त कर सकते हो उसके बाद नीचे की तरफ आपको मिलता है USB port जहाँपे आप अपना zwischen फेंड्र मेले अगारा लगा सकते हो उसके बाद यहाँपे आपको मिलता है Aux input और उसके बाद यहाँपे मिलता हैं 12 volt का charging socket जहांसे आप अपना phone वगरा चार्ज कर सकते हो उसके बाद यहाँ पे है 5-speed manual gearbox reverse के साथ में तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो इसका fit and finish है वो यहाँ पे काफी अच्छा दिखता है इसी black color में तो इस गाड़ी में जो है आपको reverse parking camera भी मिल जाता है तो उसकी भी clarity जो है वो display के उपर में आपको दिखा देता हूँ और यहाँ पे एक option मिलता है आपको जो की है park assist का तो आप जो है बिना reverse डाले भी आप rear view चेक कर सकते हो पूरा का पूरा उसके बाद यहाँ पे नीचे की तरफ आपको मिलते है 3 cup holder और यहाँ पे जो है थोड़ी सी जगा दी गई है पीछे की तरफ भी तो आप यहाँ पे देख सकते हो और उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे इसके seats की तो seat की जो quality है वो भी यहाँ पे काफी अच्छी है अंडर थाय support भी इसमें जो है काफी अच्छा मिलता है आपको उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे driver side door sun visor की तो यहाँ पे आपको एक ticket holder मिलता है और दूसरी तरफ जो है co driver के side में आपको एक vanity mirror मिल जाता है और उसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है day night mirror और बीच में जो है आपको एक reading lamp भी मिल जाता है जिसकी quality जो है वो काफी अच्छी है उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे door handle की तो door handle जो है उसमें भी piano black finish का इस्तिमाल किया गया है और जो door open करने के लिए lever है उसमें भी chrome का इस्तिमाल किया गया है उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो front to power windows के option जहाँ पे driver side power window जो है वो auto down option के साथ आती है यह auto up option के साथ नहीं आती है उसके बाद उसके पीछे आप देख सकते हो यहाँ पे पीछे के power windows के option और यहाँ पे जो है आपके windows lock के option भी available है उसके बाद बात करते हैं यहाँ पे steering की, तो steering आपको यहाँ पे power steering मिलती है, और यह जो है height adjustable है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, इसका जो option है, वो यहाँ पे नीचे की तरफ दिया गया है, तो आप लाइट को on करके आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे जो है आपके adjust करके दिखा दिया है तो चलिए एक बार इस गाड़ी का rear view भी मैं आपको दिखा देता हूँ लेकिन उससे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे आपको door में मिलता एक bottle holder जहाँ पे आप एक diary भी आराम से रख सकते हो उसक बाद यहाँ पे आपको मिलता है एक speaker तो चलिए चलते हैं पीछे की तरफ जहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ पीछे की तरफ कैसा scene है तो यहाँ पे अंदर बैठने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले तो यहाँ पे कोई पीछे की तरफ कोई इस event यहाँ पे available नहीं है तो dashboard का जो look है वो मैं आपको एक बार पीछे की तरफ से दिखा देता हूँ क्योंकि काफी cool लगता है इस गाड़ी का जो dashboard है वो इसी electronic console की वजह से तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो spirometer यापे जो steering wheel है जो कि flat button steering wheel है काफी cool लगती है तो बात करते हैं यहाँ पे पीछे के door के controls की तो यहाँ पे lock unlock का option है उसके बाद आपके power window का option है यहाँ पे twitter भी available है और नीचे की तरफ आपको मिलता है bottle holder और यहाँ पे जो grab handle है वो भी काफी कमाल का है जिसकी quality भी काफी अच्छी है और इसके बाद यहाँ पे seat belt के option और headrest जो है वो आपके fixed है जिसकी quality काफी बहतरीन है और इस गाड़ी में पीछे की side में भी legroom और headroom जो है वो काफी अच्छा है मेरी जो height है वो है 5.8 तो इसमें जो है आप बड़े comfortable तरीके से जो है पीछे की side में भी बड़े आराम से बैठ सकते हो तो यह जो गाड़ी है यह आती है 8 अलग-अलग model में तो सबसे पहले आता है XE version जो की मिलता है आपको 4.6 lakh रूपीज की price में जो की यह एक showroom price उसके बाद XT आता है जो की यह 5.2 lakh रूपीज का उसके बाद XZ आता है जो 5.7 lakh रूपीज का उसके बाद आता है XZ Plus जो की 5.99 का उसके बाद आता है LXZ Plus जो आता है Dual Ton roof के साथ में उसकी खीमत है 6.1 lakh रूपीज उसके बाद आता है XZ A Automatic जो की मिलता है आपको 6.2 lakh रूपीज में उसके बाद आता है XZ A प्लस एम्टी जो के आता है आपका 6.49 लाक रूपीज में और सबसे लास में आता है एक जेडे प्लस डूल टोन रूफ एम्टी जो मिलता है आपको 6.6 लाक रूपीज की कीमत में दोस्तों जो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आ गई होगी अगर आपका कोई सुझा होए तो आप नीचे केमेंट कर सकते हो अगर आपने वीडियो का भी तक लाइक और शेर नहीं किया है तो लाइक भी करना शेर भी करना और चैनल को सब्सक्राब करना मत भूलना क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही जैहिन वंदे मातरम